हेलो स्कूडेंट्स आज हम मल्टिप्लिकेशन का पार्ट फॉर पढ़ने वाले हैं अगर आप लोगों नहीं मेरा चालर सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो सब्सक्राइब कर लिजिए और लाइक और शियर करना मत बुलिए मुल्टिप्लिकेशन के पहले पार्ट 3 में भी हमन मुल्टिप्लिकेशन के जो सारे टॉटिक्स है यहीं वह सायर चींद यहीं हैं आज आप कभी नहीं हैं वो सारे एक्जमपस में भी हमने देखा था कि मुल्टिप्लिकेशन कैसा करना ही हमारे जो डेली जो होते हैं उसमें अगर हमें कुछ भी प्रॉब्लेम आए एडिंग में या फिर मुल्टिप्लिकेशन में तो हम पटक से एंसर कैसे निकाल सकते ही वो भी ट्रिक में आप सब्सक्राइब करना है कि मुल्टिप्लिकेशन के लिए सबसे जो में जो बैस है उसके लिए हमें क्या करना होगा टेबल करने होंगे जब तक मुल्टिप्लिकेशन हमें नहीं आएगा जो लो हम स्टार्ट करते हैं जिसके फूर मुल्टिप्लाइट बाए फूर अगर हम य कि फूर्ड एहां पर फिंगर oss यह यहां पर पूर पूर्ड दिया है लेकिन वह क्या करना है कि इता होना है इस को इसके हुए हो दो खृता है्ता है को 16 ऑंकिर तो तक ओना होगा world फूर जा 16 इस तरह से हमने मुल्टिप्लिकेशन का यह वाला प्रॉब्लम सौल किया यह पहले पार्ट 3 में भी हमारे वह सारे जो प्रॉब्लम से वह इस तरह की हो चुके हैं हम एक बार रिवाइस कर रहे हैं उसके बाद यह देखो 3 बलूंस 3 बलूंस कितनी बार है यह 3 3 बल हैं कितने कितने बलूंस से एक ग्रूप में 3 बलूंस से तो 4 x 3 is 4 3 जा 12 इसे तरह से हम यह वाला भी करेंगे जैसे के 2 x 3 कितने होगे 6 2 3 जा 6 3 x 3 3 जा 9 6 x 7 6 7 जा 42 10 x 2 10 2 जा 20 7 x 4 7 4 जा 28 और 8 x 2 8 2 जा 16 कि अगर हमारे सामने इस तरह से कंडिशन रहती है कभी कि यहां पर एक ग्रूप में कितने फेश है 3 फेशे से 3 3 3 3 ऐसे कितने ग्रूप से तो 1 2 और 3 मतलब 3 फेशे 3 ग्रूप में है तो हम इनको गिनते बेढ़ेंगे तो बहुत ताइम हो जाएगा लेकिन हमें शाटकट मे करने हैं there are three groups of fish and three fish in each group हर ग्रूप में कितने फेशे से तीन फेश है और उनके वैसे ही 1 2 3 ग्रूप से तो यह 3 प्लस यह 3 अगर हम आइडिंग करते हैं तो 3 प्लस 3 प्लस 3 ऐसे करते हैं तब हमारे जाके 9 एंसर आता है लेकिन हम अगर इसे फटक से कर जाते हैं यह 3 और यह 3 3 multiplied by 3 is 9 हो जाता है यह बहुत ही easy और shortcut 3 के multiplication की ओके next example में हमने देखा है there are 2 groups of candles and 10 candles in English group यह कितने groups है 1 candles का group और यह है 2 तो एक group में कितने candles है तो 10 candles है तो directly हम क्या कर देंगे यह 10 candles 2 group 2 multiplied by 10 कर देंगे okay तो कितना answer आएगा 20 कि मुश्य तरी से हमारा जो है वह है question there are 3 groups कितने groups है 1 2 3 number देखती हूं था कि आपको उच्छे से समझ में आ जाए 3 okay कितने है यह 123 तो there are 3 groups and of orange और एक group में कितने है तो 1 2 3 4 5 6 okay 6 orange एक group में है तो directly हम कितने क्या कर देंगे 3 groups multiplied by 6 orange okay 3 multiplied by 6 3 3 6 कितना आता है 18 okay 6 plus 6 plus 6 करेंगे तो बहुत ही लेंदी हो जाएगा और हमारा जो answer है वो उसके लिए हमें बहुत जो main topic है वो है word problems word problems कैसे solve करते हैं वो आज हमें देखने ही अगर हमें पूछा जाता ही there are 16 books in every rack of a library अगर library में हर एक रैक में रैक आपको पता है जो shelf होता है books रखने का उसको हम रैक पूलते हैं library में एक रैक में अगर 16 books है okay how many books are there in five racks तो अगर एक library में sorry एक रैक में 16 books है तो five racks में कितने है okay तो इस तरह से हमारे question पूछा गया ही तो directly कुछ हमें करना नहीं है बस यह लिख देना है कि books in every rack of a library library के एक रैक में कितने books है 16 books are there in racks वहाँ पे कितने racks है तो five है okay तो हमें 16 multiplied by five कर देना है और सबसे पहले हमें six multiplied by five करना है जैसे कि मेरे पिछली वीडियो में आपको पताया था अगर आपने वह नहीं रेक होंगे तो पेशली वीडियो मेरे देखें जी लास्ट में आता है once तो सबसे पहले यह जो once है इसका multiplication हम कर देंगे six multiplied by five तो six multiplied by five is thirty okay तो थट्टी का थट्टी तो हम नहीं लिख सकते इसलिए लास्ट का जो zero है वह आप लिख देंगे और थ्री जो है यह चला जाएंगान इसके सर के ऊपर जैसे मैंने यहाँ पर आपको लिख के बताया है तो यह अभी यह तो हो गया तो वही वैल्यू सेम आ जाती है क्योंकि five वंजा five ही होता है तो five वंजा five लेकिन और यह थ्री जो ही हमारी सर के ऊपर जाते बटा है तो इसको भी तो आड़ करना ही पड़ेगा तो five plus three कर गते हैं तो यह हो जाएगा eight okay तो हमारा answer आप जाएगा 16 multiplied by five is eighty okay अभी next to him next word problem is same वैसे करना हमें इसे ट्रिक से आँ there are 12 चोकलेट से अभी बॉक्स अभी हमारे पास चोक्लेट के बॉक्स है और एक बॉक्स में कितने चोक्लेट से 12 चोक्लेट से 12 चोक्लेट से और ऐसे हमारे पास आपश अभी उसने six बॉक्स दे दिये होगे कितने भॉकस देती हुए चॉक운ेट्स के 6 में एक बॉकस में कितने चॉकुलेट्स 12 थे उक तो मुझा χिंदेना है 12 multiplied by 6 कर देना है तो सेम उसी प्रोसिजर से सबसे पहले यह जो last one of one से इसको हम multiply कर देंगे 2 multiplied by 6 2 multiplied by 6 कितने आता है 2, 6, 12 12 आता है तो यह जो last का 2 है यह हम यहापर लिख देंगे और यह one हो जाएगा इसके सर के उपर प्यारी तो 2 multiplied by 6 हो गया अभी हम करेंगे 6 multiplied by 1 तो 6 multiplied by 1 6 ही आएगा तो कि 6 मंजा 6 होता है और यह जो one सर के उपर बल्टा है उसको पी तुपर यह राइड करना ही होगा तो 6 मंजा 6 6 हमारा है आपर answer आ गया और 6 plus 1 is 7 72 इस राइड answer थार्ट जो वर्ट प्रोप्लेम है यह से लिसा deste ही है फर्क ग्ष्ट गेसे जहां फर्क एकक, से एयह कि इसमे.. ईक生 बाइन तरह चार रूपयों पिश्ट में में बलाएग है वाट वर्ट में काश्ट आप टेंट पैंसे गस्सीट? लोप में किलें पेेंसे कश्ट केंच्ने अम केंगी? सब्सक्राइबwerk करेंगे लाश्ठ राकर स अब exempt act कि अगे वाधि सब्सक्रार करेंगे अब इके नहें ख्रेंगे अगे पृष से ग वीडियों में बहुत ऑघवा 4 multiplied by 1 is 4, 40, okay? 4 multiplied by 10 हो गया हमारा 40 अभी एच्वर लास्ट वाला एक्जामपल ही नहीं हो हम देखने माले हैं अगर एक प्रोंग गरेनेट मतलब एक अनार की कीमत 9 रूपीज ही तो 11 अनार की कीमत कितनी होगी? तो simply हमी कुछ नहीं करना है 9 multiplied by 11 कर देना है तो उसका एंसर आएगा 99 अब यह एक जामपल वाहने दी कॉस्ट ऑफ वन मार्बल इस रूपीज तू वाट इस तो एक मार्बल की किमत 2 रूपे है तो 35 मार्बल की किमत कितनी है तो 2 multiplied by 35 से वैसे करना है सबसे पहले यास्ट से शुरूआ करनी है 2 multiplied by 5 इस 10 तो 10 का 10 हम नहीं लिख सकते हैं जीरो यहाँ पर लास्ट में लिख देंगे और यह 1 हो जाएगा यहाँ पर इसके सर के ओपर कैरी तो 3 multiplied by 2 is 6 और 6 plus 1 is 7 इस बहुत ही इसी है तो 253 बाल्स हमें कितने रुपीर में मिल यह सिर्फ बहुत है तो 3 multiplied by 3 तो सबसे पहले लास्ट में लेसे स्टाट करेंगे हमेशा की तरह लास्ट में यह 3 तो 3 multiplied by 3 is 9 3 multiplied by 5 is 15 15 का पूरा तो हम 15 नहीं लिख सकते हैं इसलिए लास्ट का जो 5 है वह यह आपी लिखतेंगे और 1 हो जाएगा क्यारी 3 multiplied by 2 is 6 6 plus 1 is 7 तो हमेंना एंसर आगा है कितने बाल्स 253 बाल्स के हिमत कितनी होगी तो 759 तो देर थिटी सिस्ट चेयर इन एक लास्रूम्स अगर थिटी सिस्ट चेयर्स हें ख्रास्रूम्स में तो एक लास्रूम में कि पूचिए से 36 तो ऐसे 8 क्लास्रूम्स में कितनी चेयर्स होगी तो से वेसे ही करना है 36 multiplied by 8 तो यह आप मुझे करके बताईए यह कितना आता है वीडियो को पिले पॉच्छ किजिए फिर करके बिताईए और लास्त वाला जो है यह भी आपको homework में है प्रैक्टिस करने हैं तो इस तरह से उच्छों मुझे का पार्ट फॉल भी हम बहुत अच्छी तरह किसे समझ गए बहुत ही इजी था बस आपको करना है है कि प्रैक्टिस करने हैं अगर आप प्रैक्टिस करेंगे तो बहुत ही अच्छी तरह किसे आपको यह करते आएंगे अगर आप तक आपने भी मेरा चाल्ल लाइक और सब्सक्राइब ने किया है तो लाइक और सब्सक्राइब कर लिजी हम ऐसे ही अगले मीडियो के साथ मिलेंगी तब तक के लिए आ बाइ बाइ